हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। बहुत ही महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन मैं आपके लिए लेकर के आया हूं selection mentor की ओर से, और जितने भी विद्यार्थी selection mentor में तैयारी कर रहे हैं उन सब के लिए बहुत ही सुनहरा मौका यहाँ पर एक तरीके से आया है आप सभी के लिए। आ, मौका क्या है? SSC CHSL 2022 का जो फॉर्म है वो आपके लिए लिंक ओपन होने वाला है। आज एक फरवरी है, आज एक फरवरी को ये लिंक ओपन हो जाएगा। ठीक है, तो आज इस पूरे वीडियो को ध्यान से सुनिएगा, आपको बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी मिलेगी। वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा। अंत में आपको सारी चीज़ें मैं बताऊंगा कैसे आप प्रिपेयर करोगे सारी चीज़। ठीक है, इस पूरे के पूरे लेक्चर में आपको ये पता चलने वाला है कि इसके लिए एज क्या होगी, क्वालिफिकेशन क्या होगी, क्या है लास्ट डेट और फॉर्म की फ़ीस क्या होने वाली है। इन सब चीज़ों को जानने के लिए ध्यान से सुनिए और किसी प्रकार के कन्फ्यूजन होने पर आप इन नंबरों पर कॉल करके या इस पर whatsapp करके अपने आप को यहाँ पर मुझसे बात कर सकते हो और पूछ सकते हो अन्य जानकारी के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं बेटा इंपॉर्टेंट डेट्स की। ये आप अपने कॉपी में, डायरी में, जहाँ कहीं भी अच्छी तरीके से अगर आप CHSL निकालना चाहते हैं इस बार, तो इसको नोट कर लीजिए। आज से ये एप्लीकेशन बिगिन होगा। अभी ये लिंक ओपन नहीं हुई है, लेकिन अभी जल्दी ही ये ओपन होने वाली। जिस समय ये मैं आपके सामने ये सूचना पहुंचा रहा हूँ उस समय तक तो लिंक ओपन नहीं हुई है, लेकिन आज की डेट में ये लिंक ओपन हो जाएगी और आप आराम से फॉर्म भरोगे। और ध्यान रखना, SSC के जो फॉर्म्स होते हैं ना, इनकी जो वेबसाइट है थोड़ी बहुत स्लो चलती है, इसलिए जितना शीघ्र हो सके, जितना जल्दी हो सके अपने फॉर्म को फिल कर लीजिएगा। ठीक है, लास्ट डेट जो है वो सात तीन दो हज़ार बाईस है फॉर्म फिल करने की लास्ट डेट। देखिए नोट कर लीजिए एकदम बढ़िया से, रजिस्ट्रेशन करने की लास्ट डेट जो है, जो लोग पहले से रजिस्ट्रेशन अपने रजिस्टर्ड हैं वो रजिस्ट्रेशन नंबर पासवर्ड डाल करके फॉर्म ओपन करेंगे और फिल कर लेंगे। सात मार्च, जनवरी फरवरी मार्च, यानी कि तीसरा महीना जो है सात मार्च जो है इसकी लास्ट डेट है। लास्ट डेट का इंतजार बिल्कुल मत करिएगा। एक तारीख से लेकर के पाँच तारीख के बीच में बिल्कुल सभी के फॉर्म फिल हो जाने चाहिए, इस चीज़ का ध्यान रखना है। ऑनलाइन पेमेंट करने के लिए भी यही लास्ट डेट है। और जो एग्ज़ाम डेट है बेटा, आपके सामने बहुत अच्छी बात यह है कि पेपर की जो फर्स्ट जो प्रीलिम होता है, इसमें प्रीलिम होता है और मेंस होते हैं। ठीक है, मेंस का मतलब जो सेकंड फेज़ होता है, सेकंड फेज़ में वही आपका राइटिंग वगैरह यहाँ पर देखी जाएगी या फिर जो भी आपके स्किल टेस्ट वगैरह होंगे। तो बेसिकली यही सबसे इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स ही इसका सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और प्रीलिम जो है ये मई 2022 में होना है। कब होना है? मई 2022 में। तो आपको ये क्लियर है कि हमारे पास में पाँच महीने का समय, फाइव मंथ्स जो टाइम है वो बिल्कुल अच्छी तरीके से हमको हमारे पास में है और हम इसमें जी जान लगा के हम लोग सब लोग प्रैक्टिस करेंगे। ठीक है, एप्लीकेशन फ़ी की बात कर लेते हैं बच्चे, तो बहुत ही नॉर्मल सी है। जनरल कैटेगरी के लिए हंड्रेड रुपीज़ है, जनरल कैटेगरी या ओबीसी के लिए, और बाकी S C S T, physical handicapped और फीमेल्स वगैरह के लिए सबके लिए जीरो फीस है। तो किसी प्रकार से कोई भी फीमेल या फिर इन कैटेगरीज में आने वाले लोग तो बिल्कुल भी इंतजार ना करो कि सर हमारे पास पैसा नहीं है या जो भी, तो इन लोगों को तो फॉर्म बिल्कुल एक दो दिन में भर लेना है, वन और टू डेज़ में इस फॉर्म को बिल्कुल फिल कर लेना है आपको। ठीक है, पेमेंट जो है वो ऑनलाइन ही होगा, तो ऑनलाइन पेमेंट करिएगा।
आराम से, किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। अब हम recruitment की बात कर लेते हैं तो इसकी एज लिमिट बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपकी एज जो है वो 18 साल से 27 साल के बीच में है और एज आपकी कैलकुलेट होगी कहाँ से, 1 जनवरी 2022 से, ठीक है, एक जनवरी फर्स्ट जनवरी 2022 से आपकी डेट जो है ये काउंट होने वाली है। तो इसके लिए आपको ध्यान रखना है 18 से 27 वर्ष की एज है, इसको लेना है। और जो एज पर जो रिलैक्सेशंस मिलते हैं एज के वो तो आपको मिलेंगे ही, तो वो रिलैक्सेशंस तो आपको मिलते ही रहेंगे, ठीक है। तो रिलैक्सेशंस की कोई बात ही नहीं है, ठीक है। तो 18 से 27 साल की एज के अगर आप हैं तो आप इस फॉर्म को ज़रूर फिल करिए, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं कि फॉर्म जो है वो कैसे फिल करना है, उसके बारे में वन बाय वन डिस्कशन करें। तो आप जो है इस ये SSC के तमाम सारे रीजन्स हैं, उन पे आप जैसे ज़्यादातर लोग सी आर रीजन पे, सी आर रीजन में आने वाले जो लोग हैं, सेंट्रल रीजन में आने वाले लोग हैं, फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। तो फॉर्म फिल करेंगे, टेन प्लस टू के recruitment फेज को खोलेंगे, आप वहाँ से एक फरवरी 2022 से सात मार्च 2022 के बीच में फॉर्म फिल कर सकते हो। दूसरी बात है, फॉर्म भरने से पहले Notification ध्यान से पढ़ना, Notification में कुछ ना समझ में आए तो आप हमसे पूछ सकते हैं, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके भी पूछ सकते हैं। लास्ट डेट से पहले फॉर्म भर लीजिए, लास्ट डेट का इंतजार बिल्कुल मत करिए, ठीक है। उसके अलावा जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो सब जो है आप अपने पास में रखिए फॉर्म भरते समय। जितने भी आईडी प्रूफ्स वगैरह हैं, एड्रेस वगैरह हैं, जो अब मोबाइल आपको भरना है, फिल करना है उसमें ओटीपी जाता है तो मोबाइल आपके पास में रहे, चार्ज रहे, रिचार्ज रहे, सारी चीज़ें उसमें रहे, बेसिक डिटेल्स आपके पास में हाथ में होनी चाहिए फॉर्म भरते समय, ठीक है। और सारे डॉक्यूमेंट्स को कोशिश करिए कि स्कैन करके अपने पास रख लीजिए पहले से, जिससे कि आपको अपलोडिंग में दिक्कत ना आए बार बार। खासकर साइन और फोटो वगैरह अच्छे से, थंब इंप्रेशन वगैरह जो है वो आप अच्छे से जो है वो फ़ोटो खींच करके रख लीजिए, ठीक। उसके अल, उसके अलावा जब आप सबमिट करने चलें तो सबमिट करने से पहले फॉर्म चेक करने की बारी आती है, आप उसको फॉर्म को ज़रूर चेक करिए ध्यान से एकदम, ठीक है, बहुत ही केयरफुल तरीके से, और किसी प्रकार की कोई भी जल्दीबाजी नहीं करनी चाहिए आपको। फॉर्म फिल करते समय फ़ी जब आप भर रहे हैं तो फ़ी भरते समय भी सावधानी रखिए, फ़ी भरने के बाद आप उसको एक बार क्रॉस चेक जरूर करें, ठीक है। और फाइनली जब फॉर्म फिल हो जाए तो आप उसका फाइनल सबमिट करने के बाद आप उसका प्रिंट आउट हार्ड कॉपी लेकर के ज़रूर रखिए, जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अच्छा, अब मैं आपके लिए बात कर लेता हूँ यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट चीज़ की कि इसमें आना क्या है, course में क्या क्या चीज़ें आनी है। अगर हम प्रीलिम्स की बात करते हैं बच्चे, अगर हम प्रीलिम्स की बात करते हैं तो हमको मालूम है कि इसकी प्रीलिम में चार सब्जेक्ट्स हैं। कौन कौन से हैं? जीएस, जिसको हम जीए के नाम से वहाँ पर पढ़ते हैं, जीए 25 क्वेश्चन होंगे 50 नंबर के लिए, ठीक है। इसके अलावा मैथ्स है, मैथ्स, ठीक है, क्वांटिटी एप्टीट्यूड के नाम से जाता है, आ, आता है, ये 25 क्वेश्चन होते हैं, ये भी 50 नंबर के लिए होते हैं। मैथ्स के अलावा आपका इंग्लिश होगा, इंग्लिश, इंग्लिश लैंग्वेज, ये 25 क्वेश्चन 50 नंबर के लिए, और साथ ही साथ आपका रीजनिंग, ठीक है, रीजनिंग जो है वो 25 क्वेश्चन आएगी और 50 नंबर के लिए आएगी, यानी कि टोटल 100 क्वेश्चन होंगे, 200 मार्क्स के लिए होंगे, ठीक है। और हम लोग इसके लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पढ़ाई करेंगे, ऑनलाइन एंड ऑफलाइन। ऑफलाइन के लिए आपको मालूम है गोपाल नगर में हमारी संस्था है, आप वहाँ पर जाकर के संपर्क कर सकते हैं। और जो नंबर लिखे हुए हैं यहाँ पर, ये नंबर आप देख सकते हैं, इस नंबर पर अभी कॉल करके किसी प्रकार की कोई दिक्कत है आप तुरंत इस पर कॉल करिए। और कैसे एडमिशन लेना है, कितने दिन में course कंप्लीट होगा, कैसे course कंप्लीट होगा, सब चीज़ें इसमें जाएंगी।
ऑनलाइन ऑफलाइन क्लासेस जो है बिल्कुल चल रही हैं। अभी लॉकडाउन लगा हुआ था तो मेरे ख्याल से छः फरवरी के बाद से लॉकडाउन ओपन हो जाएगा, उसके बाद विधिवत आपकी क्लासेस चलेंगी एकदम धनाधन, ठीक है। तो ऑनलाइन ऑफलाइन क्लास के लिए बिल्कुल तैयार रहिए। साथ ही साथ ऑनलाइन क्लासेस के लिए अगर आपको करना है तो आप इस नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हो। ऑनलाइन क्लासेस में हम लोग बेसिकली आप लोगों को एमसीक्यूज़ लगातार प्रदान कर रहे हैं, तो आप इन एमसीक्यूज़ को जरूर देखिए। MCQs are most important. Maths का, जीएस का, सभी चीज़ों का एमसीक्यूज़ आपका रेगुलर बेसिस पे जा रहा है, ठीक है। तो ये आप जानकारी अधिक से अधिक लोगों तक पहुँचाइए, सभी तक ये जानकारी अच्छे तरीके से पहुँची चाहिए। तो इफ इस Notification में फिलहाल इतना ही, कोई अन्य जानकारी आएगी तो मैं फिर आपके सामने हाजिर हूँ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।